तो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विपिन कुमार शर्मा and you are watching me on this prestigious channel of an academy that is Natioji in 10 So here in this particular video we are going to talk about the four most important floral holes of the flowering plants आज हम बात करने वाले हैं about calyx and corolla in detail और इसके साथ साथ हम जो है androsium and gynosium के बारे में भी उनके basic aspects जानने वाले हैं So please make sure कि आप इस वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आप concepts को बहुत बहुत बहुतर तरीके से समझ सकें और अपने examinations में implement भी कर सकें So let's proceed towards the content guys and let's crack it So guys these are some credentials of mine you can have a look if you want otherwise let's proceed You can also get connected to us via unacademy's learning app You just have to install this app from google play store it is freely available After that you need to click on get subscription और जैसे ही आप लोग get subscription पर click करेंगे you will be getting all our subscription packages on your screen I recommend you guys कि आप लोग यहाँ पर एक साल या दो साल का एक subscription pack opt करें क्यों? क्योंकि आपको comparatively सस्ते पड़ते हैं और दूसरे important चीज़ कि आप इन्हें pass on भी कर सकते हैं यानि समझ लीजे आपको एक साल के लिए नीट की तयारी करनी है और आप दो साल का एक pack लेते हैं तो आप सिर्फ 5000 रुपए extra पे करके दो साल का pack ले सकते हैं और आप एक साल अपने preparation करने के बाद ये pack किसी और को pass on भी कर सकते हैं अगले एक साल के लिए तो आपको भी comparatively ये सस्ता पर जाएगा समझ लिजे आप एक महिने का pack लेते हैं विपन नाम का code implement करते हैं 10% आपको discount मिलता है तो भी आपको monthly 5400 रुपए देने होंगे वहीं पर अगर आप 2 साल का एक pack opt करते हैं विपन नाम का same code apply करते हैं तो आपको monthly सिर्फ और सिर्फ 1350 रुपए देने होंगे यानि आप अपनी monthly effective cost को 5 गुना तक reduce कर सकते हैं just by changing the duration of subscription pack इसके साथ साथ अगर आप विपन code लगाते हैं और एक या दो साल का pack लेते हैं आप लोगों को विपन code यूज करना होगा और आपको मुझे screenshot send करना पड़ेगा on my official social media handles जो के आपको इस वीडियो के end वाली slide पर मिल जाएंगे तो गाइस पार्ट के काफी सारे फ्लावर के काफी सारे important parts होते हैं तो यहाँ पर बेसिकली चार होल्स होते हैं जिनका नाम है Calyx, Corolla, Androsium and Gynosium या फिर इन्हें क्या बहुत सकते हैं आप लोग सेपल जो कि आपकी हरी छोटी छोटी पत्या रहती है जो फ्लावर को cover करती है Corolla जो कि आपके colorful petals होते हैं वो Androsium यानि आपका male sex organ और Gynosium यानि आपका female sex organ तो यहाँ पर क्या रहता है Androsium and Gynosium are your sexual holes तो इसलिए इन्हें essential holes भी कहा जाता है यानि ये आपके बहुत जादा काम के होते हैं लेकिन Calyx और Corolla जो है इन्हें essential में count ना करके accessory floral holes में count किया जाता है तो Calyx क्या होता है ये आपका सबसे outer edge पे present रहता है swollen part present रहता है जिसे आप thalamus बोलते हो और उस thalamus के उपर आपके सारे के सारे floral parts present होते हैं सबसे जो outer most part रहेगा इसे आप Calyx बोलोगे ये जो green color का आपको यहाँ पर leafy structure दिखाई दे रहा है This is the calyx which is the outer most part इसके अंदर जो parts रहेंगे जैसे कि ये colorful petals ये आपके होंगे corolla उसके बाद होंगे आपके male और female sex organs which are your androsium and gynosium तो यहाँ पर जो आपको ये greeny structure दिखाई दे रहा है इस तरीके का ये आपकी gynosium है यानि female sex organ और ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये आपके androsium है यानि male sex organ तो यहाँ पर क्या हुआ कैलिक्स देखो आपके क्या है हरे वाले पत्ते जो सबसे outermost part है जो bud की stage में आपके पूरे flower को protect करते है corolla क्या है आपके petal है जो की colorful होते हैं और variety of shape आपको देखने को यहाँ पर मिलती है ये disc like हो सकते हैं ये round हो सकते हैं क्योंकि अगर आप उसको देखोगे rose को देखोगे तो आपको उनकी petals की shape अलग दिखाई देगी अगर आप lotus को देखोगे तो petal की shape अलग दिखाई देगी अगर आप marigold को देखोगे jasmine को देखोगे या फिर अगर आप basically कोई भी pool देखोगे अपने आसपास उनके petal आपको distinct दिखाई दे सकते है these are androsium androsium में क्या होता है ये आपका enter होता है सबसे उपर जो की bilobd होता है bilobd मतलब इसके दो lobes होते है so this is bilobd enter और इसके नीचे इसकी long stock होती है जिसे आप लोग कहते है filament so this is androsium and gynosium में क्या होता है तीन important parts होते है पहला part जहां पर आपका pollen grain आएके गिरेगा which is the receptive surface इसे आप कहते है stigma फिर एक long tube like structure present होगी जिसे आप बोलते है style और सबसे नीचे का जो basal bulged part होगा swollen part होगा इसे आप कहेंगे क्या ये वाला जो part है इसे आप कहेंगे ovary सो ये आपके structure है चारों की चारों floral holes के अब देखो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है calyx जो है ये आपका outer most hole होता है क्योंकि आपका protective होता है function में और इसके जो members होते हैं इन्हें आप क्या बोलते हैं प्यार से sepals बोलते है sepals आपके usually green होते हैं in most of the plants और ये leaf like होते हैं और ये क्योंकि outer most है और outer most कोई भी चीज़ होगी तो वो protection का काम करेगी तो इसी तरीके से आपके calyx भी protection का काम करते हैं और ये flower को उसकी bud की stage में protection प्रोवाइड करते हैं जब आपने देखा होगा अगर आप रोज की कोई कली देखते हो तो जब वो कली के form में होता है तो आपको थोड़ा सा pink region दिखाई देता है उसके उपर और पूरा का पूरा जो pinkish region होता है यानि जो petals होते हैं वो covered होते है with your sepals आपको सिर्फ green part वहाँ पर दिखाई देता है फिर दीरे दीरे वो pink part खुलने लग जाता है और जैसे जैसे आपके petals उन्हों flourish करते हैं तो आपके leaf light structure नीचे आने लग जाते हैं तो bud stage से ही ये आपका protection का काम करता है कैलेक्स जो रहते हैं ये दो तरीके की हो सकते हैं पहला आपका gamo sepals क्योंकि इनको आप sepals बोलते हो gamo sepals का मतलब है सारे sepals एक साथ होंगे एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे तो gamo sepals का मतलब है united sepals और poly sepals poly मतलब एक से जादा और एक से जादा ये कब count की जाएंगे जब ये अलग-अलग होंगे तो ये जब free condition में present होंगे तो आप इन्हें बोलोगे poly sepals condition इसमें sepals आपके free होंगे then आपका corolla so corolla में क्या हुआ basically corolla आप petals को बोलते हो ये brightly colored होते हैं जिससे ही कि ये insects को attract कर सके for pollination purpose so insects जो है यहाँ पर आएंगे flower color से attract होकर और वो in fact pollination करके जाएंगे यानि pollens का transfer करके जाएंगे like calyx corolla भी जो है आपका gamma patalis हो सकता है क्योंकि इसे हम petal बोलते हैं तो gamma patalis मतलब यहाँ पर petals आपके fuse हो सकते है united हो सकते है और ये poly patalis condition भी show करता है यानि यहाँ पर आपके petals free हो सकते है shape जो है आपका corolla का और इनका color यह vary कर सकता है जैसे गेंदे के pool में आपको orange color देखने को मिलता है yellow color देखने को मिलता है rose आपको red color का देखने को मिलता है white color का देखने को मिलता है pink color का देखने को मिलता है so their color as well as their petal shape varies greatly in different kind of plants और इनके corolla की जो shape है ये tubular भी हो सकती है, bell shape भी हो सकती है, funnel shape भी हो सकती है या फिर round wheel shape भी हो सकती है depending upon the flower that you are considering All right, so ये आपके चारों floral holds के बारे में basic जानकारी थी अगले lecture में हम androsium और gynosium को fully decipher करेंगे with their structure and some of the important organization features All right, so guys अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप वीडियो को like कर सकते हो चैनल को subscribe कर सकते हो and please make sure to press the bell icon so that you never miss an update from NEETUG in 10 अगर आप anacademy का subscription लेना चाते हो तो आप weapon code को इस्तमाल कर सकते हो और आप इस code को use करने के बाद जो screenshot है वो मुझे मेरे telegram channel या फिर आप मेरे Instagram handle पर भेज सकते हैं जिससे कि मैं आपको आपके gifts आपके घर तक पहुचा सकूँ please guys इस channel को share करें अपने दोस्तों के बीच में जिससे कि हम लोग आप लोगों के लिए और better content ला सकें love sir भी आपको better content दे रहे हैं आपको बहुत अच्छा content so please make sure to support and share this channel with as many students as you can thank you so much guys lots of love and I'll catch you in the next video thank you